Hello guys, welcome back to Keshu और जो पहली बार है उसका भी बहुत ही बहुत ही welcome. तो गाइस, अगर आप youtube analytics को बहुत ज़्यादा यूज़ करते हो अपने चैनल की ग्रोथ में, तो यूट्यूब वालों ने यहाँ पे एक नई एनालिटिक्स को ऐड किया है। हालांकि अगर आप मोबाइल से YouTube Studio चला रहे तो यहाँ पे दो नई एनालिटिक्स आ रही है, दोनों का मैं यूज़ बताऊंगा और उससे कैसे आप अपना चैनल ज़्यादा बूस्ट कर सकते हो यूट्यूब सर्च में, यूट्यूब रिकमेंडेशन और यूट्यूब सजेशन में। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे आप देख कैसे सकते हो ये दो नए फीचर। तो सबसे पहले आपको एनालिटिक्स में जाना होगा, वो आपकी वीडियो का भी एनालिटिक्स हो सकता है या फिर आपके चैनल का भी एनालिटिक्स हो सकता है। तो मैं अपने चैनल का नहीं, मैं अपनी वीडियो का एनालिटिक्स दिखाऊंगा और सेम चीज़ आप दोनों पे अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ हमने YouTube Studio में अपनी एक वीडियो खोल ली है। खोलने के बाद हमको गो वीडियो टू एनालिटिक्स में जाना होता है। जैसे हम लोग एनालिटिक्स में जाते हैं, यहाँ पे आपको एक नया फीचर दिख जाएगा, ओवरव्यू। सही, आपको ग्राफिकल प्रेजेंटेशन मिलेगा अपने youtube analytics का, बहुत ही अच्छा दिख रहा है, यहाँ पे आपको प्रॉपर मिल रहा है। और इन ग्राफ चार्ट पे अगर आप क्लिक करोगे तो ये ग्राफ चार्ट आपके खुल के आ जाएंगे, पूरे प्रॉपर तरीके से बड़ा हो जाएगा। अगर इसमें आपको कोई माइनर एनालिटिक्स दिखने वाली चीज़ों की तो ही ये खुलेगा, वरना ये ऐसा ही रहने वाला है। इसके बाद मैं आपको इसमें जो दो नए एनालिटिक्स ऐड हुए हैं मोबाइल में वो आपको दिखाना चाहूँगा, जिससे आपकी चैनल की ग्रोथ काफ़ी आसान हो जाएगी, ताकि आप अपने चैनल को समझ पाओ और जान पाओ कि आखिर कैसे हमारे चैनल पर और ऑडियंस आए। तो हमको कुछ नहीं करना, हमको जाना है ऑडियंस पे। ऑडियंस में जाते ही गाइज आपको सबसे पहला ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे यूनिक व्यूज़। ये एक नया फीचर है यूट्यूब का। यूनिक व्यूज़ का मतलब होता है कि आपके चैनल के जितने सब्सक्राइबर हैं उनके अलावा कितने लोगों ने इन वीडियो को देखा है, तो वो नए हैं, यूनिक हैं। ये चीज़ हमारी पीसी पे रहती है लेकिन मोबाइल पे पहली बार आई है। इसके बाद यहाँ पे एक नई चीज़ आई है एवरेज व्यू पर व्यू। ये नई चीज़ हमारे लिए है पीसी पे भी और मोबाइल पे। ये चीज़ बहुत पहले थी यूट्यूब पे, लेकिन उस समय शायद आप भी और हम भी यूट्यूब पे काम नहीं करते थे और बीच में जब तक हम लोग यूट्यूब में आए तब ये गायब हो गई थी। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी, इसका मैं यूज़ बताता हूँ है क्या। तो यहाँ एवरेज व्यू पर व्यू का मतलब ये है कि गाइज ए वी पी वी, तो यहाँ गाइज एवरेज पर व्यू यानी ए वी पी वी का मतलब ये है कि अगर आपका कोई सब्सक्राइबर या कोई भी व्यूअर आपकी वीडियो एक बार देख रहा तो वो वन हो गया, अगर वही सब्सक्राइबर वही बंदा दोबारा देख रहा तो वो टू हो गया। मतलब जब भी कोई व्यूअर आपकी वीडियो जितनी बार देखेगा वो एवरेज पता चल जाएगा। मतलब मान लीजिए पांच बंदे हैं आपके पास जिन्होंने एक वीडियो देखी है, अब वो पांचों में से अगर दोबारा वो पांच देख ले तो आपका average view per view double हो जाएगा। ठीक है, एवरेज लेके चल रहे हैं हम, हर, हर बंदे का नहीं करना, हम एवरेज लेके चल रहे हैं। ठीक है, तो एवरेज पर व्यू का मतलब है कि एक बंदे ने आपकी वीडियो कितनी बार देखी है, सिंपल भाषा में। अभी मैंने दोनों चीज़ों का मतलब तो बता दिया, अब बताऊंगा कि आपका यूट्यूब चैनल इन एनालिटिक्स को यूज़ करके कैसे ज़्यादा व्यूज़ पा सकता है या कैसे ज़्यादा रिकमेंडेशन और सजेशन पा सकता है। तो YouTube यहाँ पे यूनिक व्यूज़ को बहुत ज़्यादा महत्व देता है, जिससे YouTube को ये पता चलता है कि ये चीज़ लोगों के द्वारा ज़्यादा पसंद की जा रही है। और इसका सिंपल से मतलब यही है कि जितने ज़्यादा यूनिक व्यूज़ आपके चैनल पे आएंगे, इसका मतलब आपके चैनल का बूस्ट हो रहा है, आपके चैनल की रीच ज़्यादा बढ़ रही है इस समय।
और अगर अब वो यूनिक व्यूअर्स जो हैं वो अगर आपकी वीडियो देर तक देख रहे हो और सब्सक्राइब और लाइक कर रहे हैं तो वो यूट्यूब को एक सिग्नल देता है कि ये जो वीडियो है ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है इन ऑडियंस के लिए। तो वो ऐसी ऑडियंस को और भी ज़्यादा प्रमोट करेगा जो ऐसी चीज़ों में इंटरेस्टेड है। तो यहाँ पे हो गया हमारा यूनिक व्यूज़। अब हम आ जाते हैं दूसरे पे, एवरेज व्यू पर व्यू। ये हमारा तब ज़्यादा काम में आता है जब हमको ये दिखाना होता है कि हमारी वीडियो एक ट्यूटोरियल वीडियो हो और लोग उसको बार-बार खोलते हैं और सीखते हैं उससे कुछ। ये एवरेज व्यू पर व्यू का मेनली आपका उन कैटेगरीज पे ज़्यादा यूज़ होता है जहाँ पे आप ट्यूटोरियल्स बनाते हो या how to videos बनाते हो। हमारे यूट्यूब पे how to videos का एक अलग से सेक्शन चलता है, उस पे हमारी ये कैटेगरी, ये वाला एनालिटिक्स बहुत ज़्यादा यूज़फुल होता है, क्योंकि हर एक वीडियो का अपना एक एनालिटिक्स होता है जिससे यूट्यूब डिसाइड करता है कि ये वीडियो उस कैटेगरी के हिसाब से सही है कि नहीं। फॉर एग्जाम्पल व्लॉगिंग वीडियोस या कोई ऐसी एंटरटेनिंग वीडियो हो सकता है एक इंसान हफ्ते और महीने में सिर्फ एक ही, ही बार देखे, और हो सकता है एक साल बाद या काफ़ी टाइम बाद वो दोबारा उस वीडियो पे आए। लेकिन जब कोई how to video या ट्यूटोरियल वीडियो होती है, हो सकता है वो वीडियो इंसान एक घंटे बाद फिर देखने लग जाए, हो सकता है वो एक दिन बाद फिर देखने लग जाए, या कोई सॉन्ग हो गया। इन सब चीज़ों पे क्या होता है, एक व्यूअर्स बार बार आता है। तो ये चीज़ आपके चैनल पे अगर है, अगर आप ऐसी वीडियोस को बनाते हो जिस पे बार बार रिकरिंग व्यूअर्स आ सकते हैं, तो आप इसको यूज़ करके अपना चैनल और बूस्ट कर सकते हो बहुत ज़्यादा आसानी से। तो हो सकता है आपकी जानकारी बहुत अच्छी लगी हो, और ऐसी जानकारी के लिए please like share and subscribe करें मेरे चैनल को। अगर आप यूट्यूब पे लाइव स्ट्रीम्स करते हैं तो इन वीडियोस को भी चेकआउट कर सकते हैं, मोबाइल से काफ़ी मदद होने वाली है आपकी लाइव स्ट्रीम पे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।